Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जिस प्रकार से इंडिया में मेडिकल इंस्टीट्यूशन में एडमिशन के लिए नीट और इंजीनियरिंग में एडमिशन के लिए जेईई मेन का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है, उसी प्रकार से Central University में एडमिशन के लिए CU CET यानी Central University common entrance test का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। हमारे देश में 12 Central University के लिए ये एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। 2021 से पहले CU CET के एग्ज़ाम के लिए हर एक साल अलग अलग यूनिवर्सिटी को CU CET की एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने की जिम्मेदारी दी जाती थी, मगर 21 से इस बार एनटीए द्वारा इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाया जा रहा है। इन 12 Central University में विभिन्न प्रकार के 64 यूजी कोर्सेज जैसे बीएससी, बीकॉम के साथ साथ बीएड जैसे इंटीग्रेटेड कोर्स भी होते हैं। यूजी इंटीग्रेटेड के साथ साथ पीजी कोर्सेज भी इन यूनिवर्सिटी में करवाए जाते हैं। टेन प्लस टू का एग्ज़ाम पास करने के बाद यूजी इंटीग्रेटेड कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं और ग्रेजुएट यानी बीए, बीएससी, बीकॉम पास करने के बाद में पीजी यानी एमएससी, एमकॉम, एमए के लिए एडमिशन ले सकते हैं। इसमें यूजी में एडमिशन लेने के बाद पीजी कोर्सेज कंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो नीट के एग्ज़ाम देने के लिए काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका मेडिकल व इंजीनियरिंग फील्ड में एडमिशन नहीं होने के कारण CU CET का एग्ज़ाम देते हैं, क्योंकि अच्छी यूनिवर्सिटी से बीएससी व अन्य कोर्सेज करना बेहतर तो है ही, साथ में आपके प्लेसमेंट के चांसेज भी बढ़ जाते हैं। तो आइए लेते हैं CU CET की exam courses, eligibility, exam centre, registration कैसे करना है, इसके बारे में पूरी जानकारी। तो सबसे पहले हम एनटीए की वेबसाइट पर जाएंगे तो यहाँ पब्लिक नोटिस दिया गया है, एक बार इसको रीड कर लेते हैं। तो इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स दे रखी हैं, वो पूरी Central University दे रखी हैं कि कौन-कौन सी Central University में इस एग्ज़ाम के थ्रू एडमिशन होता है। इम्पोर्टेंट date की बात करें तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की लास्ट date फर्स्ट सितंबर 21 रखी गई है, रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक। लास्ट डेट फीस सबमिशन की 2 सितंबर है। इसके बाद में exam date 15, 16, 23 और 24 सितंबर को रखा गया है। एग्जाम ड्यूरेशन 120 मिनट्स यानी 2 आवर्स का एग्जाम है। Mode of exam computer based exam है ये। इसमें जो मीडियम ऑफ पेपर है वो ओनली इंग्लिश में ही होगा और इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद में हम इसकी वेबसाइट पर चलते हैं तो इसकी वेबसाइट है C U C T dot N T A dot nic dot in. तो जैसे ही इसकी वेबसाइट पर हम विजिट करते हैं, यहाँ पर भी लिंक दिया गया है, यहाँ से क्लिक करके भी आप वेबसाइट पर पहुँच सकते हैं। तो वेबसाइट सेम नीट की वेबसाइट की तरह ही है। इसमें इसमें आप रजिस्ट्रेशन अपने लैपटॉप, मोबाइल से भी कर सकते हैं या फिर किसी साइबर कैफे से भी करवा सकते हैं। सिंपल से इसके प्रोसेस हैं, स्टेप्स हैं, वही स्टेप्स हैं जो आपने नीट में फिल किए थे। अब हम इसका एक बार इंफॉर्मेशन ब्रोचर देख लेते हैं। तो इंफॉर्मेशन ब्रोशर देखने से पहले हम देख लेते हैं कि ये 12 Central University कौन कौन सी हैं। तो इसमें आसाम में आसाम यूनिवर्सिटी सिलचर है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, जम्मू, झारखंड, कर्नाटका, केरला, पंजाब, राजस्थान, इसके बाद में central university of south Bihar और तमिलनाडु। तो ये 12 Central University हैं जिनमें इस एग्जाम के थ्रू एडमिशन होना है। अब हम इसका इंफॉर्मेशन ब्रोचर डाउनलोड करने के लिए central university common entrance test जो लिखा है इस पर हम क्लिक करेंगे, यूआई यानी कि अंडर ग्रेजुएट इंटीग्रेटेड कोर्स और पीजी के लिए करना है तो इसके नीचे का इंफॉर्मेशन ब्राउज़र डाउनलोड कर लेते हैं जो लिंक दिया गया है इसमें। हम पहले यूजी का इंटीग्रेटेड कोर्स का इंफॉर्मेशन ब्रोचर डाउनलोड कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले इम्पोर्टेंट date दे रखी है। इम्पोर्टेंट date में मैंने आपको बता दिया है। इसमें करेक्शन की थर्ड और फोर्थ सितंबर 21 date रहेगी। इसके बाद में एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए एट हंड्रेड रुपीज़ होगा। एससी एसटी ट्रांसजेंडर एप्लीकेंट के लिए थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ होगा। पीडब्ल्यूडी एप्लीकेंट्स के लिए कोई फीस नहीं होगी इसमें। इसके बाद में सारे एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे, 120 मिनट्स का पेपर होगा इसमें। बाकी एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होंगे, ये सारी रिजल्ट कब आएगा इसमें, और ये सारी डिटेल आपको बाद में समय समय पर बता दी जाएंगी। इसमें जो रजिस्ट्रेशन के स्टेप हैं, फोर स्टेप में वैसे ही रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है जैसे नीट का होता है। फर्स्ट स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करना है, सेकंड स्टेप में ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करना है, थर्ड स्टेप में इमेज अपलोड करनी है। इमेज में आपको दो ही इमेज करनी है, फोटो अपलोड करना है और सिग्नेचर अपलोड करना है। इसके बाद में फीस का पेमेंट करना है और कंफर्मेशन पेज प्रिंट ले लेना है आपने। अभी ये इसमें कोर्सेज की लिस्ट है कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटी में कौन कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं और उनके सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं। जैसे इसमें सबसे पहले कोर्सेज दिए गए हैं, इसके बाद में सब्जेक्ट्स दिए गए हैं और ऑफर्ड बाय यानी कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटी से ये कोर्स ऑफर्ड हैं, कौन कौन सी यूनिवर्सिटी कौन कौन से कोर्सेज करवाई जाती हैं। इसमें टोटल ये 64 कोर्स हैं, तो आप इसमें देख सकते हैं। अब हम इसमें बीएससी की बात करें तो BSc physics chemistry and mathematics subject में सेंट्रल यूनिवर्सिटी कर्नाटका करवा रही है। एमएससी के लिए भी है, फिर बीएससी केमिस्ट्री में इसमें बाकी सेंट्रल यूनिवर्सिटी झारखंड करवा रही है। इसमें आप बीएससी बीएड भी कर सकते हैं, यानी कि बीएससी के साथ साथ बीएड जो फाइव इयर्स का होता है, सॉरी फोर इयर्स का इंटीग्रेटेड कोर्स होता है बीएससी बीएड का, वो इसमें बिहार यूनिवर्सिटी, साउथ बिहार यूनिवर्सिटी करवा रही है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी साउथ बिहार करवाई। तो इसमें ये सब्जेक्ट दिए गए हैं और कोर्स दिए गए हैं और यूनिवर्सिटी दी गई है। तो इसमें आप इसको देख सकते हैं कौन सी यूनिवर्सिटी से कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं। ये इसको पॉज करके भी देख सकते हैं वीडियो को, नहीं तो इसकी वेबसाइट पर भी जाकर के आप देख सकते हैं। टोटल ये 64 कोर्सेज हैं इसमें। इसके बाद में हम बात करें इसमें एग्जाम मोड ऑफ एग्जामिनेशन का मैंने बता दिया है। इसमें क्वेश्चन पेपर का पैटर्न की हम बात करें तो क्वेश्चन पेपर के पैटर्न में दो पेपर हैं इसमें। Under graduate integrated question paper one, इसमें पार्ट वन में 25 क्वेश्चन आएंगे जिसमें इंग्लिश, जनरल नॉलेज और न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन आएंगे। पार्ट बी में 25 क्वेश्चन आएंगे जो जिसमें फिजिक्स के 25 होंगे, केमिस्ट्री के 25, मैथ के 25 और बायो के 25 क्वेश्चन होंगे। जो कैंडिडेट मैथ के मैथ का पार्ट अटेम्प्ट करेंगे, जो कैंडिडेट बायो के हैं वो बायो का पार्ट अटेम्प्ट कर लेंगे। इस प्रकार से क्वेश्चन पेपर टू होगा वो हंड्रेड क्वेश्चन का होगा। इंग्लिश न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड इसमें आगे ये जो पेपर हैं वो इस प्रकार से हो जाएंगे। इसके बाद में क्वेश्चन पेपर का मीडियम ओनली इंग्लिश ही है। इसके बाद हम आगे देखें मार्किंग स्कीम के बारे में देखें तो वन मार्क दिया जाएगा करेक्ट आंसर का और नेगेटिव मार्किंग के लिए पॉइंट टू फाइव मार्क्स आपका काटा जाएगा, यानी कि आपके अगर चार क्वेश्चन रॉन्ग होंगे तो एक मार्क्स काट लिया जाएगा। तो इस प्रकार से इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है इसमें। इसके बाद में आगे ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन का मैंने बता दिया है आपको, ये टू आवर्स का एग्जाम है इसमें। इसके बाद में अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो आप एनटीए के हेल्पलाइन नंबर पर भी बात कर सकते हैं और इसको मेल भी कर सकते हैं। मेल नंबर, मेल और हेल्पलाइन नंबर दोनों दिए गए हैं इसमें। अब इसकी eligibility के बारे में बात करें हम तो इसमें eligibility दी हुई है, आ, कौन से कोर्स के लिए क्या eligibility होनी चाहिए, इसमें आप ये पूरी eligibility देख सकते हैं। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए क्या-क्या होना चाहिए और इसमें आगे आपने बीएससी के लिए क्या-क्या होना चाहिए। तो मैं आपको नॉर्मली सी बता देता हूँ, जो यूजी कोर्सेज हैं उसके लिए टेन प्लस टू होती है जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है, और पीजी के लिए ग्रेजुएशन होता है। ये नॉर्मली सी है, इसके आप देख सकते हैं पूरे ब्राउचर में कौन से के लिए क्या eligibility है, कौन से कोर्स के लिए। अब इसमें एग्जाम सेंटर दिखाए गए हैं, इसमें स्टेट वाइज एग्जाम सेंटर हैं, जोन है इसमें ईस्ट जोन है, साउथ जोन है, इसके बाद में स्टेट दिए गए हैं इसमें और सिटी दिया गया है, कौन से स्टेट में कौन से सिटी में एग्ज़ाम है और सिटी कोड भी दिए गए हैं। तो आप ये देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे एग्ज़ाम सेंटर्स हैं। आप अपने स्टेट का एग्ज़ाम सेंटर देख लें। इसमें आपको फोर एग्ज़ाम सेंटर चूज करने होंगे। तकरीबन फर्स्ट वाला एग्ज़ाम सेंटर ही स्टूडेंट को अलॉट हो जाता है। टोटल 152 एग्ज़ाम सेंटर हैं, हर एक स्टेट में एग्ज़ाम सेंटर हैं इसमें, तो आप ये इसमें देख सकते हैं। इसके बाद में इसमें कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम है, तो कंप्यूटर पर आपको किस प्रकार से क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, किस प्रकार से आंसर देने हैं, कैसे लॉगिन करना है, ये प्रोसीजर इसमें पूरा समझाया गया है। अगर आपने पहले सीबीटी एग्ज़ाम दिया है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी अगर आपने अभी तक नहीं दिया है तो आप इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। एनटीए की वेबसाइट पर भी टेस्ट प्रैक्टिस डाले गए हैं कंप्यूटर के, तो आप वहां से भी इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके बाद में रजिस्ट्रेशन के लिए इसमें रिप्लिका भी दी हुई है, किस प्रकार से आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, तो ये सारी आप देख सकते हैं। कौन कौन सी Central University में इनका एड्रेस भी दिया गया है Central University का। अगर कोई डाउट है आपको कौन से कोर्स में क्या करना है, कैसे करवाया जाता है, तो आप कंसर्न्ड यूनिवर्सिटी से फ़ोन करके भी आप पता कर सकते हैं। यहाँ इनमें फ़ोन नंबर भी लिखे गए हैं, पूरी 12 यूनिवर्सिटी के फ़ोन नंबर भी दिए गए हैं, आप इनसे संपर्क भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर आप भी Central University से कोर्स करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं और इसका एग्ज़ाम देकर एडमिशन ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी Central University के बारे में। बाकी अपडेट मिलेगी आपके लिए फिर हम लेके आएंगे। तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि काफ़ी सारे स्टूडेंट को इसका फ़ायदा हो सके। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।